हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग जो हम लोग एक सीरीज कवर कर रहे थे जिसमें हम लोग पार्ट छह तक अभी तक डिस्कस कर चुके हैं Gupta and Gupta book के आरसीसी का, जिसमें हम लोग छह पार्ट अभी तक डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें सिक्स पार्ट में हर पार्ट में हम लोगों ने पाँच क्वेश्चन करके डिस्कस किया है, जिसमें थर्टी नंबर ऑफ क्वेश्चन हम लोग आरसीसी का डिस्कस कर चुके हैं जो Gupta and Gupta book से लिया गया है। तो आज हम लोग पार्ट सेवन को डिस्कस करेंगे, जिसमें हमारा थर्टी वन से थर्टी फाइव तक फाइव नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे, उसका हम लोग आज डिटेल्ड सॉल्यूशन करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को कंप्लीट देखें जिससे कि सारा कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो पाए। कंप्लीट देखने से ही हमें फायदा होगा, क्योंकि एक सीरीज में हम लोग क्वेश्चन को करते आ रहे हैं और आगे भी इसका कंप्लीट हम लोग आरसीसी को करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और
हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो हम लोग आज पार्ट सेवन डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि सिक्स पार्ट डिस्कस कर चुके हैं। तो सबसे पहला नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है, thirty first number, minimum grade of concrete to be used in reinforced concrete as per I S four fifty six one nine seven eight is. ठीक है, ये हमारा अभी जो हम लोग को जनरली ध्यान में है वो होगा हमारा I S four fifty six, four fifty six two thousand के हिसाब से। ठीक है, ये हम सबको लगभग ध्यान होगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो हमारा ऑप्शन सबसे पहले पढ़ लेते हैं। ए ऑप्शन है M ten, M twenty, M fifteen, M twenty five. और हमारा I S two, I S four fifty six two thousand के हिसाब से जो हमारा होता है, सॉरी थाउजेंड होगा, वो होता है हमारा कितना, एम ट्वेंटी ग्रेड हम लोग मिनिमम कंक्रीट यूज करते हैं आरसीसी के लिए, एम ट्वेंटी ग्रेड यूज करते हैं। लेकिन हम लोग का क्या पूछ रहा है, उन्नीस सौ अठहत्तर के हिसाब से बताना है हम लोग को। उन्नीस सौ अठहत्तर के हिसाब से हमारा क्या होगा, उन्नीस सौ अठहत्तर के हिसाब से इससे सो इससे पहले हम लोग क्या करते हैं, ऑप्शन को छांट लेते हैं किस तरीके से कि जब हम लोग, जब भी हम लोग पहले का बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हमारा एम ट्वेंटी से तो कम ही होगा जो हमारा minimum grade of concreting work के लिए होगा। तो एम ट्वेंटी फाइव नहीं होगा, एम ट्वेंटी तो दो हज़ार में आया है तो ये भी नहीं होगा। दो ऑप्शन तो हमारा वैसे ख़त्म हो जाता है। तो हम लोग जब मार रहे होंगे क्वेश्चन तो हम लोग फिफ्टी फिफ्टी पे पहुंच जाएंगे। और हमारा निगेटिव जो होता है या तो पॉइंट टू फाइव परसेंट होता है या तो पॉइंट थ्री थ्री परसेंट होता है। जैसे जेई वगैरह एग्जाम में हमारा पॉइंट टू फाइव परसेंट निगेटिव होता है, मतलब एक क्वेश्चन के बदले चार क्वेश्चन अगर गलत होता है तो एक क्वेश्चन का जो मार्क्स होगा वो डिडक्ट हो जाएगा, तो मतलब पॉइंट टू फाइव परसेंट मेरा मार्क्स कटता है। तो हम लोग फिफ्टी फिफ्टी पे ऑप्शन देख के भी अगर हमें थोड़ा बहुत नॉलेज होगा तो हम लोग आ सकते हैं। तो इसका जो आंसर, सही आंसर होने वाला है वो एम फिफ्टीन होने वाला है, जो one is to two is to four का रेशियो होता है उन्नीस सौ अठहत्तर के हिसाब से। ये हमारा आरसीसी वर्क के लिए मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट था। तो इसको हमें याद रखना है क्योंकि ये बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है और ये पहले क्वेश्चन है। अभी हम लोग जनरली दो हज़ार के हिसाब से याद रखते हैं तो इसलिए हमारे दिमाग से ये निकल जाता है। तो इसका हो जाएगा एम फिफ्टीन। मेरा थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, for concreting of heavily reinforced section without vibration the workability of concrete expressed as compacting factor should be. हम लोग क्या जब हैवी रिइंफोर्स्ड सेक्शन में विदाउट वाइब्रेशन करते हैं वर्क, तो हम लोग वर्केबिलिटी कितना एक्सपेक्ट करते हैं जिससे कि हमारा वर्क इजीली हो जाएगा। वर्केबिलिटी को हम लोग कितना एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है, कंपैक्टिंग फैक्टर के हिसाब से। तो उसमें हमारा क्या है, इसमें हमें सिंपली याद रखना पड़ेगा जो कंपैक्टिंग फैक्टर का जो डाटा होता है, लो वर्केबिलिटी, हाई वर्केबिलिटी और मीडियम वर्केबिलिटी का डाटा होता है, ये हम लोग लैब में टेस्ट करते हैं। वर्केबिलिटी टेस्ट करने के लिए ये हम लोग टेस्ट करते हैं जो लैब मेथड होता है। तो इसका हम लोग को डाटा याद रखना पड़ेगा। तो डाटा का हम लोग चार्ट मेरे पास हम रखे हुए हैं, उसको देख लेते हैं। जैसे देखिए, compaction factor should lie between point nine five and one four high workability. जब हमें हाई वर्केबिलिटी होता है तो उसका वैल्यू जो होता है पॉइंट नाइन फाइव से ग्रेटर होता है। और degree of degree of workability, slump test और compaction factor test. Slump test जो होता है हमारा फील्ड टेस्ट होता है, फील्ड टेस्ट होता है, इसमें हम लोग हाई और मीडियम वर्केबिलिटी को मेजर कर पाते हैं। और कंपैक्टिंग फैक्टर टेस्ट जो होता है वो लैब मेथड होता है, उसमें हम लोग मीडियम और लो वर्केबिलिटी को टेस्ट करते हैं। तो हमारा देखिए डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी क्या है, वेरी लो है, उसके लिए हमारा क्या होगा, कंपैक्शन फैक्टर होगा पॉइंट सेवन एट से पॉइंट एट तक होगा। लो होगा तो वर्केबिलिटी कितना होगा, मिलीमीटर में स्लम्प टेस्ट का रिजल्ट दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव से सेवेंटी फाइव के बीच होगा, और कंपैक्शन फैक्टर पॉइंट एट से पॉइंट एट फाइव होगा। लेकिन हमें क्या है, हाई वर्केबिलिटी के लिए देखना है ना, हाई वर्केबिलिटी के लिए देखिए कंपैक्शन फैक्टर वैल्यू कितना है, point nine two two one होता है। तो इसका मतलब हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एबव पॉइंट नाइन टू। तो इसमें कुछ हम लोग दिमाग नहीं लगा सकते हैं ज़्यादा कुछ, इसमें हम लोग को सिंपली इसका रिजल्ट याद रखना पड़ेगा, जिससे कि हम आसानी से आंसर को बहुत जल्दी, ये सब क्वेश्चन प्रॉब्लम होता है, अगर आपको आंसर याद है, रिजल्ट याद है, तो आप लोग क्विकली कर सकते हैं। क्वेश्चन पढ़ने के साथ इसमें ज़्यादा दिमाग कुछ लगाना नहीं होता है, सिंपली आंसर पढ़ के केयरफुली टिक करना होता है। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, maximum quantity of water need per fifty K G of cement for M fifteen grade of concrete. जब हम लोग M fifteen grade of concrete बनाएंगे तो पचास के जी में मैक्सिमम कितना हम लोग वाटर यूज कर सकते हैं या करेंगे जो भी है। तो हम लोग एक रेंज होता है वाटर प्रोवाइड करने का, मिनिमम हम लोग जो प्रोवाइड करते हैं वाटर वो पॉइंट फोर करते हैं वाटर सीमेंट रेशियो जो होता है, और मैक्सिमम जो हमारा होता है वो होता है zero point six four water cement ratio. ठीक है, तो हमें क्या अभी प्रोवाइड करना है, मैक्सिमम प्रोवाइड करना है ना, तो मैक्सिमम के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, maximum zero point six four maximum हमारा वाटर सीमेंट रेशियो इंटू हम लोग सीमेंट का कितना है पचास के जी, पचास के जी को इंटू कर देंगे तो हमारा क्या होगा, यहाँ से कन्वर्ट होके आ जाएगा वाटर का। तो वाटर का अगर इंटू कर लेंगे तो यहाँ से हमारा वाटर आ जाएगा सी नंबर थर्टी टू लीटर। ठीक है, तो हमारा थर्टी टू लीटर लगने वाला है वाटर। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन हो गया हमारा। इसमें हमें ये जनरल इन जनरल होता है और एम फिफ्टीन के लिए हम लोग ये जो पॉइंट फोर से अगर हम लोग वाटर ज़्यादा मिला लेते हैं तो क्या होता है, हमारा स्ट्रेंथ घट जाता है। और हम लोग हाई स्ट्रेंथ अगर चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं, वाटर, वाटर सीमेंट रेशियो को कम रखते हैं, वाटर का क्वांटिटी हम लोग कम रखते हैं। और अगर हम ज़्यादा अमाउंट में वाटर को मिक्स कर देते हैं उससे क्या प्रॉब्लम होगा, सेग्रीगेशन होने लगेगा, मतलब हर एलिमेंट अलग अलग सेपरेट होना चाहिए, मटेरियल सॉरी मटेरियल अलग अलग सेपरेट हो जाएगा, सेग्रीगेशन का हमें प्रॉब्लम आएगी। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा, in case of hand mixing of concrete in extra cement be added. हम लोग जब हैंड से मिक्स करते हैं कंक्रीट को, हम लोग जब छोटा लेवल पे कंस्ट्रक्शन कर रहे होते हैं, जब हम लोग मशीन नहीं ला पाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, हैंड मिक्सिंग करते हैं। जैसे एक मिस्त्री अपना जो भी होता है लेते, मतलब लेते जाता है और कुदाल से उसको मिक्स करता है।
मशीन जब नहीं ला पाता है, छोटा काम होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, हैंड से मिक्सिंग करते हैं। तो उस केस में हम लोग कितना परसेंट एक्स्ट्रा सीमेंट ऐड करें, क्योंकि उसमें क्या होता है जब हम लोग पानी उसमें मिक्स करते हैं तो क्या होता है, जब हम लोग मिला रहे होते हैं तो पानी के साथ तो मेरा सीमेंट का क्वांटिटी जो है उधर फैल जाता है, जिससे क्या हमारा सीमेंट का जो होता है बर्बाद होता है। तो इसीलिए हमें उस कंडीशन में क्या होता है, कुछ एक्स्ट्रा सीमेंट हमें ऐड करना पड़ता है, जिससे कि हमारा जो स्ट्रेंथ मिलना चाहिए वो प्रॉपर मिले। ठीक है, तो इसका हम लोग ध्यान रखते हैं जब साइट पे हम लोग हैंड मिक्सिंग कर रहे होते हैं। तो ए ऑप्शन हमारा फाइव परसेंट, बी ऑप्शन है टेन परसेंट, सी ऑप्शन है फिफ्टीन परसेंट और डी ऑप्शन है ट्वेंटी परसेंट। तो इसमें हमारा टेन परसेंट हम लोग एक्स्ट्रा, बी ऑप्शन आंसर होगा। इसमें हम लोग टेन परसेंट एक्स्ट्रा सीमेंट लगाते हैं, जिससे कि हमारा जो स्ट्रेंथ आना चाहिए वो बिल्कुल आए। क्योंकि हैंड मिक्सिंग में जब हम लोग पानी डालते हैं और मिक्स कर रहे होते हैं तो क्या होता है, पानी बाहर जब वो एक आप शेप बना लेते हैं, ठीक है, उससे जब पानी बाहर आता है तो उसके साथ सीमेंट ऊपर पे होता है, क्योंकि वो भी बाहर आता है, इसीलिए हम लोग एक्स्ट्रा सीमेंट जब साइट पे आप जाइएगा तो ये एक्चुअल दिखेगा कि हमें सीमेंट एक्स्ट्रा यूज करना चाहिए, क्योंकि सीमेंट हमारा बर्बाद होता है कुछ। हमारा लास्ट और थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है, for walls columns and vertical face of all, ये ऑल है, all structural members the formwork is generally removed after. जो हम लोग फ्रेमवर्क करते हैं, शटरिंग लगाते हैं, वो हम लोग कब रिमूव करते हैं? तो ए ऑप्शन है हमारा चौबीस से अड़तालीस आवर, बी ऑप्शन है मेरा तीन दिन और सी ऑप्शन है सात दिन और चौदह दिन। तो हम लोग कॉलम और वॉल वगैरह में जो होता है वो हम लोग जो शटरिंग रिमूव करते हैं वो चौबीस से अड़तालीस घंटे में हम लोग शटरिंग रिमूव करते हैं। तो सबसे पहला ये साइट का बेसिक प्रॉब्लम क्वेश्चन है, तो ये हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा ट्वेंटी फोर आवर से फोर्टी एट आवर हो जाता है। इसी में हमारा लोग का बीम और स्लैब होगा तो वो चार दिन से लेके आठ दिन का हम लोग समय लेते हैं। डिपेंड करता है वो किस तरह का वेदर है, किस कंडीशन में आप लोग बना रहा, बन रहा है, वर्क चल रहा है, उस पर सारा डिपेंड करता है। चार से आठ दिन लेते हैं हम लोग मैक्सिमम, जिसमें हमारा स्लैब और बीम के कंडीशन में। तो हमारा ये थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन था। एक बार हम पांचों क्वेश्चन को देख लेते हैं फिर से। थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या था, स्पीड में देखेंगे। Minimum grade of concrete to be used reinforced concrete as per I S four fifty six उन्नीस सौ अठहत्तर के हिसाब से क्या होगा, एम फिफ्टीन हो जाएगा। For concreting of heavily reinforced section without vibration the workability of concrete expressed as compacting factor should be. तो हमारा इसमें थर्टी टू नंबर क्वेश्चन का क्या हो गया, डी ऑप्शन हो गया, एबव nine two. उसका क्या करना पड़ेगा, हमारे डाटा याद रखना पड़ेगा कंपैक्टिंग फैक्टर टेस्ट का। Maximum quantity of water need as per 50 KG. तो इसमें हमारा 33 नंबर क्वेश्चन था, इसमें हमें रेंज याद करना पड़ेगा वाटर सीमेंट रेशियो का क्या रेंज होता है, point four to point six four हमारा वाटर सीमेंट का रेंज होता है रेशियो का, तो उससे हम लोग यहाँ से निकाल लेंगे, सी ऑप्शन हो जाएगा 32 लीटर। 34 नंबर क्वेश्चन है, in case of hand mixing of concrete the extra cement हम लोग कितना यूज करते हैं, तो वो हम लोग 10% यूज करते हैं। हम लोग जितना बार क्वेश्चन को पढ़ेंगे और हम लोग उसका आंसर देखेंगे, उससे हमें क्या होगा, याद करना नहीं पड़ेगा, इजीली हमारे दिमाग में वो रहेगा, ठीक है। और हम लोग समझ के अगर क्वेश्चन को करते हैं तो ज़्यादा हमें रटना नहीं पड़ेगा। For wall last number 35 number, for wall column vertical face of all structural member the framework in generally removed कितना होता है, 24 से 48 आवर में हम लोग रिमूव करते हैं। आज हम लोगों ने पार्ट 7 डिस्कस किया, जिसमें हम लोग 5 नंबर ऑफ क्वेश्चन डिस्कस किए, 31 से लेके 35 तक। ये पार्ट मेरा कितना 7 था। इससे पहले हम लोग 6 पार्ट डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप दोस्तों अभी पार्ट 7 देख रहे हैं तो इससे पहले हमारा आप लोग से रिक्वेस्ट है कि पहले जो 6 पार्ट हम लोगों ने कवर किया उसको देखें, जिससे कि अब आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर रहे। Gupta and Gupta book का ये हम, हम लोग आज 35 क्वेश्चन टोटल कवर्ड कर चुके हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें। इस चैनल पे इसी तरह के वीडियो लगातार आता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।